जैसे एक race का last lap होता है, IIT main से IIT advance की journey exactly वो last lap है तो इस last lap में give up नहीं करना होता इस last lap में in fact अपने आपको पूरी तरह aggressive zone में रखना हम गरबढ कहां पर ही करते हैं कि हमें लगता है कि हमारा ठीक ठाक score आ गया हमें कोई नहीं कोई college मिल गया, तो we are happy अब जिन बच्चों का स्कोर बहुत सारे ऐसे बच्चे होता है I've seen in so many years कि उनका स्कोर बहुत अच्छा मेंज का बहुत अच्छी रैंक पर वो unnecessarily इस मोमेंट पर satisfy होने की करते हैं तो वो बिल्कुल नहीं करना IIT एक all together different ball game है IIT में जाना तो मेंस का स्कोर हमें केवल ये confidence देता है कि हम finally IIT क्लेर कर सकते हैं IIT क्रैक कर सकते हैं तो इस last lap में पूरी तर अपना confidence बना के रखना That is the first important task Next thing is this कि बहुत सारे topics जो हम face करेंगे उनमें बहुत सारी चीजे हैं जो हम correspondence notes मंगवाते हैं उनके test देते हैं तो उन test में कई बार बहुत strange trouble होती है बहुत सारे इंसीडूट्स के test में कि उनमें वो उन्होंने उन topics के questions में डाले होते हैं जो actually अब नहीं आने जैसे complex numbers का Nth Roots of Unity है या pair of straight lines है coordinate geometry को और ऐसे बहुत सारे topics IIT में वो कुछ भी हमसे जो उन्होंने syllabus में mention करा उसके बाहर का नहीं पूचेंगे तो उसको लेके बिलकुल भी confused नहीं होना और habit डालो कि हमारा score 55-60% से अबव आए तो इस समय उसको prepare करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि previous papers को handle करो और एक habit डालो कि हमारी जो biological clock है जो हमारे पढ़ने की जो efficiency है वो maximum हमारा दिमाग उस समय चले जिस समय actually हमारा actual paper है उसके लिए हमें क्या करना चाहिए अगर राग को पढ़ने की habit है तो अब उसको छोड़ दो अब habit डालो exactly उस time पे पढ़ने की 3-3 गंटे की sitting बनाने की उस समय हमारी स्कोर से अपना average score बनाना शुरू करना है so that is the first important task जो exam में questions भी face करोगे उनमें कभी भी पानिक नहीं करते वो हमारे बहुत basic understanding से निकले होते हैं IIT is actually an examination of testing your basics तो वो basics की testing को हम वहाँ पे कैसे identify करेंगे किसी भी सवाल को देख के पानिक नहीं होते advance वाले questions में बहुत बार I have seen कि बच्चे बहार आके कहते हैं कि हमसे ये भी हो जाता हमसे ये भी हो जाता तो वहाँ पे पैनिक क्यों करते हैं क्योंकि हम लोगों ने preparation के time पे इतनी noise face करी होती है कि हमें लगता है कि actual exam बहुत tough होगा और वो नहीं होता तो इस बात को वहाँ realize करना इस बात को वहाँ नहीं भूलना कि paper बहुत simple है मैं बाद में जाके पच्चताने से बटा रहे कि इस time पे मैं confident रहूं तो उस moment पे confident रहना exam को handle करते time एक paper और second paper के बीच में first और second paper के बीच में जो gap हो उस gap को सही utilize करना निकलते ही कुछ फटा फट कुछ खाने की करना और उसके बाद at least one hour की rest लेना किसी से कोई बात नहीं करनी क्योंकि किसी से भी हम बात करेंगे तो actually हमें दिखेंगे बच्चे जो की बहुत तरह की views लेके आये होंगे तो वो हमें distort करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं करना take that gap, utilize that gap take some rest rest लेते ही फटा फट उटके जाके अगले exam में बैठ जाना तो अगर हम properly exam को hit करेंगे तो IIT advance में अच्छा score लेना बहुत straightforward journey है पर इस moment पे confuse नहीं होना ना extra बातों को देखके कुछ भी extra भी नहीं पड़ना in the whole process जो अप फेस करोगे तो अग्जाम को पूरे confidence से hit करना चाहिए मेश्चा